अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा लेक्चर नंबर सात पब्लिश्ड होगा और हमारे टॉपिक्स हैं Relative Atomic Mass और atomic unit. Relative atomic mass और एटॉमिक यूनिट के ऊपर। तो हमें ये पता करना है कि Relative Atomic Mass किसे कहते हैं और इसके क्या यूजेस हैं और इसका Relative Atomic Mass का यूनिट क्या है और एटॉमिक यूनिट जो है उसे क्या कहते हैं और वो क्यों होता है। तो इसी के साथ हम शुरू करते हैं Relative Atomic Mass और एटॉमिक मास के हवाले से। तो Relative Atomic Mass हम उससे कहते हैं कि किसी भी एटम में मौजूद जो एवरेज मास हो वो किसी भी आइसोटोप्स के हवाले से, जो किसी भी सब्सटेंस के किसी भी आइसोटोप के हवाले से जो मुनफरिद हो, जो हमें हासिल हो, जो कार्बन के बारह एटम्स के बारह मतलब जो उसका एटॉमिक मास है कार्बन का, उसके बराबर हो तो हम उसे Relative Atomic Mass कहते हैं। अच्छा, Relative Atomic Mass जो हम इस वजह से कहते हैं क्योंकि हमें पता है कि कार्बन का जो मास है वो बारह है, क्योंकि उसका जो नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स हैं, जो पेयर नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स हैं वो बारह है और उनका जो टोटल एवरेज बन रहा है बन रहा है जो मास उनका बन रहा है कार्बन का वो बारह है। तो इसलिए हम Relative Atomic Mass of किसी का भी मेयर करना होता है तो हम उसके साथ कार्बन को मैच करते हैं। मतलब कार्बन के जो मास के हवाले से हमें हर आइसोटोप का जो एटम में मौजूद हर आइसोटोप का वो मेयर करना होता है, उसका मास कैलकुलेट करके हमने वो डिफाइन करना होता है जो कार्बन के एटॉमिक मास मास के साथ कंपेयर हो। तो इसी हवाले से जहाँ पर मैं बता रहा हूँ आपको कि कार्बन के जो बारह हो एटॉमिक मास जो है वो बारह है, तो एटॉमिक मास इसका बारह और Relative Atomic Mass जो है वो इसी के साथ ही हम अटैच करके आगे इसको फॉरवर्ड करते हैं। तो ये पता हमें तब चलता है Relative Atomic Mass के बारे में जब हम किसी भी एटम को जो हमें नेचुरल नेचुरली आइसोटोप्स में कंपेयर करने होते हैं बार कार्बन के मास से, तो उसको हम Relative Atomic Mass कहते हैं। और एटॉमिक यूनिट जो होता है वो इसी का ही Relative Atomic Mass का ही या फिर वो एम्पिरिकल फार्मूला, मॉलिक्यूलर फार्मूला और इन सभी में जो यूनिट काम आता है वो एटॉमिक यूनिट काम आता है, जिसको हम ए एम यू से मेंशन करते हैं। तो इन रिलेटिव मास का जो यूनिट होगा वो atomic mass unit, A M U, atomic mass unit होगा, जिसको हम ए एम यू से मेंशन करेंगे। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि एटॉमिक मास जो कार्बन मीन्स कार्बन के पास जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होंगे उसके आउटर मोस्ट शेल में, तो उसके जो का जो मास बनेगा, जो वज़न होगा, जो वेट बनेगा, तो उसी वेट के साथ हमने किसी भी आइसोटोप्स को जो नेचुरली हमें मिलते हैं वो उन नेचुरल की जो एवरेज बनती है, एवरेज बना के हमने उस उन बारह कार्बन के जो एटम्स हैं उन्हीं के साथ हमने कंपेयर करना है। जो कार्बन का मास है उसी के साथ कंपेयर करके हमने Relative Atomic Mass फाउंड करना होता है। तो हमारे पास फार्मूला भी है, A F the average mass of any substance, any atom या एनी मॉलिक्यूल, मतलब the average mass of average, the average mass of any atom divide by one by twelve, twelve जो कार्बन का मास है उसके साथ atoms of, atomic mass of carbon जो बारह है। तो इसी के साथ जो ए एफ दिया हुआ है, ये दिया हुआ है Relative Atomic Mass का जो एवरेज मास बन रहा है, जो किसी भी एटम का एवरेज मास बनेगा उसी को हम सिम्बलाइज करते हैं एफ से। तो इसी सिंबल के बाद जब वन बाय ट्वेल्व हम देते हैं तो वो होता है कार्बन का जो मौजूदा वेट, और जो हम इसके साथ डिवाइड करते हैं कार्बन के जो मास होता है उसके साथ हम डिवाइड करके जो हमें आंसर मिलेगा उसे हम Relative Atomic Mass कहते हैं, Relative Atomic Mass। और ये हमारे पास फार्मूला है इसका, A F is equal to average mass of an one atom of the element divide by one by twelve the atomic mass of carbon twelve. तो ये हमारे पास फार्मूला है। इसी की तरह दूसरा टॉपिक है हमारा एटॉमिक यूनिट। और एटॉमिक यूनिट क्या है? एटॉमिक यूनिट मैंने आपको पहले ही बताया है, उसको कहते हैं कि जिस यहाँ पे हम एटॉमिक नंबर, एटॉमिक मास और Relative Atomic Mass हो गया, एवागेड्रो नंबर हो गया, या फिर एम्पिरिकल फार्मूला हो गया, मॉलिक्यूलर फार्मूला हो गया, तो ये सारे जो के सारे जो फार्मूलाज हैं, जो मासेस इनकी कैलकुलेशन होती है, इन कैलकुलेशन और इन मास को कैलकुलेट करने के लिए बेसिकली ये मास के लिए ही यूनिट यूज़ होता है। एटॉमिक यूनिट जो होता है, एटॉमिक मास यूनिट जो होता है, वो जिस ए एम यू हम कहते हैं, वो हमेशा मासेस के लिए ही यूज़ होता है कि किसका मास कितना है, वेट के हवाले से यूज़ होता है। तो इसलिए हम हर मॉलिक्यूलर मास में, फार्मूला मास में, एवागेड्रो नंबर या फिर दूसरे नंबर में, या एटम रिलेटिव एटॉमिक नंबर हो गया है, एटॉमिक मास हो गया, तो हम इनको जो सिंबलाइज करते हैं, जिस यूनिट से शो करते हैं, वो होता है A M U, atomic mass unit. तो इसी नंबर से, इसी फार्मूला, इसी सिंबल से जो हम किसी भी चीज़ को सिंबलाइज कर सकते हैं। इन्हीं में जस्ट कुछ ही है, जैसे कि मॉलिक्यूलर फार्मूला हो गया, मॉलिक्यूलर मास हो गया, फार्मूला मास हो गया, इनको हम सिंबलाइज करेंगे। जैसे that can be atomic mass can that can be brief as the sum of average mass of one atom of any element that calculated by the average value is called atomic unit. तो मैंने आपको पहले ही बताया कि एटॉमिक यूनिट किसे कहते हैं। तो ये होता है टोटल जो सम करते हैं हम किसी भी एलिमेंट का, जो हम उसको जो मेंशन करते हैं एक यूनिट से, उस यूनिट को हम एटॉमिक यूनिट कहते हैं। तो ये होता है ए एम यू से मेंशन होता है, जो डिनोटेड होता है ए एम यू। तो इसी के साथ ये आज का जो है हमारा लेक्चर वो कंप्लीट हो गया। इंशाल्लाह दूसरा लेक्चर कल अपलोड होगा। Thank you, अल्लाह हाफ़िज़।